चलो, हमें ये चीज थी गिवन कि ये एपी में है, ये प्रूफ करनी है कि ये भी एपी में होंगी। हम जुगाड़ लगाते हैं, ट्रिक्स को अप्लाई करते हैं जो हमने अभी प्रॉपर्टीज को यूज किया। देखना बड़ा सिंपल सा काम है। अगर हम पहले इसको ऐसे करें, मुझे पता है कि अगर मैं सेम चीज सब में ऐड कर दूं तब भी वो रिमेनिंग एपी में रहेंगी। अगर मैं सब में टू टू ऐड कर दूं, ये आपको सोचना ही पड़ेगा टू क्यों किया, अभी आपको समझ आ जाएगा क्यों किया। अगर मैं सब में टू टू ऐड कर दूं तभी भी वो एपी में रहेगा ना। देखना, b plus c minus a by a plus two, c plus a minus b by b plus two, a plus b minus c by c plus two. क्या अभी भी ये टर्म्स एपी में है? प्लस टू करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, टर्म्स आर एपी। तो ये क्या बन जाएगा, a plus b plus c by a नहीं बन जाएगा, c plus a plus b by b नहीं बन जाएगा, a plus b plus c by c नहीं बन जाएगा। देखो ध्यान से, पैटर्न बन गया, एलसीएम ले लिया, एलसीएम ले लिया बेटा। इसके बाद देखना एक और जुगाड़ यूज करते हैं, एक और प्रॉपर्टी यूज करते हैं। अगर मैं सबको सेम नंबर से डिवाइड कर दूं तब भी वो एपी में रहेंगे। अगर मैं इन सबको a plus b plus c से डिवाइड कर दूं तभी भी वो एपी में रहेंगे। तो one by A, one by B, one by C भी एपी में आ गए, हेंस प्रूफ्ड। इजी था अगर आप सोच पाए, सोचने की कला है। बात समझ पा रहे हो? क्वेश्चन कहां स्टैंड किया हुआ है, सोचने की आर्ट है। क्या समझ आया कि नहीं? अगर a plus b plus c से डिवाइड कर दें तब भी तो वो एपी में ही रहेंगी चीजें। समझ आया कि नहीं आया?
Yes sir.
आ गया सर।
वेरी गुड। अब एक टॉपिक लिखो, insertion of arithmetic means. Insertion of arithmetic means, insertion of arithmetic means. देखो बेटा, पहले समझो, फिर मैं आपको टाइम भी दूंगा लिखने का बीच बीच में, ठीक है? इसका मतलब क्या है? If between two given quantities A and B, we have to insert, लिखो साथ साथ, A1, A2 up to so on AN, such that A, A1, A2, A3, AN, B forms an AP, forms an AP, then we say that A1, A2 up to so on AN are arithmetic means between A and B. English को दो बार पढ़ो, लिखने के बाद दो बार पढ़ो।
Done sir.
डन। अब बात समझना, ठीक है, अब बात समझो, सारे कॉपी पेन छोड़ दो। अब पहले मैं आपको कंसेप्ट समझाता हूं। मान लो मेरे पास कोई दो नंबर्स दिए हुए हैं ए और बी। कंसेप्ट क्या है? कहते इसमें एन नंबर ऐसे इंसर्ट करने हैं कि ये सारे मिलके क्या बना दें, एपी बना दें। तो उसको बोलते हैं insertion of arithmetic means between two quantities. क्या क्वेश्चन समझ आया? अब क्या है कि दो नंबर थे, उसके बीच एन हमने खुद से ऐसे नंबर डालने हैं कि वो सारे मिलके एपी बना दे, उसको बोलते हैं insertion of arithmetic means between two numbers. क्या बात समझ आई? फॉर एग्जाम्पल, पहले फॉर एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो एक है पंद्रह और एक है माइनस पांच, इसमें मैंने चार नंबर डालने हैं कुछ जुगाड़ लगा के कि वो नंबर सारे छह के छह मिलके क्या बना दें, एपी बना दें। मान लो मैंने इसमें चार नंबर डालने हैं कोई जुगाड़ लगा के कि वो सारे क्या बना दें, एपी बना दें। क्या कोई बता सकता है ये नंबर्स क्या हो? दिमाग लगा के सोच के देखो। Take a time, take a one minute, just think, सोचो, कोई फॉर्मूला नहीं लगाना, कुछ नहीं लगाना, सिर्फ सोचना है।
Sir eleven seven three minus one.
कैसे आया?
Sir four four minus करके।
बिल्कुल सही बोला कार्तिक ने, बट ये आया कैसे, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाउ, ये सोच पाना मुश्किल बात है और मैं उम्मीद करता हूं।
सर ये हम ऐसे कर सकते हैं sir, first and last term का सम करके।
हाँ, उसके बाद
सर फिर second and second last term का सम किया।
करके देखो कुछ बन रहा है। ट्राई इट बेटा, ट्राई करो। एक साथ में रफ कॉपी रखा करो।
सर, सर दोनों की एवरेज माइनस वन।
नहीं, होप सो
सर
वो कॉमन डिफरेंस
सब
दोनों को ऐड करके सर टेन आ रहा है।
हो जाएगा। तो माइनस वन वो कॉमन डिफरेंस हो जाएगा।
अभी मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बुक नहीं खोल के बैठे हो
नो सर।
सारे के सारे। वीनस बुला लिया था किसी ने?
सर सही है।
हाँ सही। अब ध्यान से देखो कैसे करते हैं। देखना ये ढूंढने हैं, कला है बेटा, मुझे पता है ये कौन सी टर्म है। मैं मान लेता हूं, चलो मैंने ऐसे नंबर इंसर्ट कर दिए कि ये एपी में है, कि ये एपी में है। अब बात ध्यान से समझो कि ये छह के छह नंबर हो गए ना, ये चार, ये एक पांच, ये छह, ये हमारी फर्स्ट टर्म है, ये हमारी फर्स्ट टर्म है। ये हमारी कौन सी टर्म है? छठी टर्म, सिक्स्थ टर्म। ये तो मानते हो ये हमारी सिक्स्थ टर्म है। तो इसको ऐसे लिख सकता हूं, minus five is equals to fifteen A plus six minus one into D. यहां से डी निकल जाएगा ना, we find D from this thing. Minus five minus fifteen is equals to five D, कितना बन गया
माइनस फोर।
भाई? अब जब डी आ गया तो कहानी खत्म होगी। डी आ गया तो फिफ्टीन माइनस फोर ये टर्म आ जाएगी इलेवन, इलेवन माइनस फोर ये टर्म आ जाएगी कितनी? सेवन, सेवन माइनस फोर ये टर्म आ जाएगी थ्री, थ्री माइनस फोर ये टर्म आ जाएगी माइनस वन। फिर चेक करके देख लो, माइनस फोर करके माइनस फाइव आ गया। जितनी मर्जी टर्म्स इंसर्ट कर लो ना, वो डिपेंड डी उस हिसाब से चेंज हो जाएगा, डी उस हिसाब से चेंज हो जाएगा ना, छोटा बड़ा। अगर आप दो टर्म्स इंसर्ट करते तो डी बड़ा हो जाता, अगर छह करते तो डी छोटा हो जाता।
बात समझ रहे हो ना? अब यहाँ पे हमने चार टर्म्स इंसर्ट की, टोटल छह टर्म्स हो गई। गैप डिवाइड हो गया ना, एक तरह से गैप डिवाइड हो रहा है इन दोनों के बीच का। सोच के देखो, इन दोनों के बीच के गैप को डिवाइड कर रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिकली सोचते हो क्वेश्चन को, क्या इतना समझ पा रहे हो बेटा?
Yes sir.
सारे बच्चे जुगाड़ को समझ पा रहे हो?
Yes sir.
Very good. अब मैं आपको जर्नल फॉर्म में करवाता हूं, ठीक है? जर्नल फॉर्म में देखना क्या टॉपिक है। मान लो हमारे पास, पहले सारे समझेंगे, दो नंबर्स थे ए और बी, जिसके अंदर हमने एन नंबर्स इंसर्ट किए ताकि ये सारे मिलके एक एपी बना दें, ठीक है? तो ये नंबर्स कैसे इंसर्ट करने हैं, इसी टॉपिक को बोलते हैं insertion of n arithmetic means between two quantities. अब मुझे ये बताओ ये कितनी टर्म्स हैं टोटल, बताओ बेटा।
N plus two.
Plus two.
N plus two terms हैं, गलती मत करना, एन तो हमने इंसर्ट कर दी, दो पहले से थी, n plus two terms are there. और ये बी कौन सी टर्म है, हमें ए और बी पता है, ए और बी हमें पता है, ये हमें गिवन होगा बस, बाकी हमने सब कुछ निकालना है। बी कौन सी टर्म है, एन प्लस टूथ टर्म। बेटा समझ रहे हो ये बात सारे? तो क्या बी को ऐसे लिख सकते हैं, a plus n plus two minus one into d, तो कैसे लिख सकते हैं, b minus a by n plus one is equals to d. लिखो यहां तक सारे, देखो सॉल्व करके ये बना आप लोगों को, वैसे करने को कुछ है नहीं, करके देख लो।
Yes sir.
देखो बेटा सभी का हो गया।
Yes sir.
तो अब देखना, तो ए वन कैसे निकलेगा, a plus one into d. देखना ये सेकंड टर्म है ना एक्चुअल में हमारी एपी की, a plus one into d, a plus one into b minus a by n plus one. थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात, सारे बच्चे ध्यान से देखेंगे, ये एन फिक्स हो चुका है पहले ही, बात समझ रहे हो, यहां पे वन आया। अब ए टू कैसे निकलेगा, ये हमारी थर्ड टर्म है, ध्यान से देखो। A plus two into D तो A plus two into B minus A by N plus one देखो, यहाँ पे ये फिक्स है पहले ही, ये आपको पहले ही डाल देना यहाँ पे। फिर ए थ्री कैसे बनेगा? A plus three into D ये हमारी फोर्थ टर्म है बेटा A three A three is our fourth term first two three fourth term तो A plus three into B minus A by N plus one ऐसे ही चलते चलते ए एन क्या बनेगा? A plus N into D A plus N into B minus A by N plus one कई बच्चे इस फॉर्मूले को याद भी करते हैं और वो क्वेश्चन गलत भी करते हैं पेपर में जाके। क्योंकि पता क्या करते हैं? है तो ये एन एक ही बात बट यहाँ पे पहले एन को डालना पड़ेगा। अगर आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है तो आपको पहले एन को यहाँ पे फिक्स करना पड़ेगा, इस एन को। उसके बाद इसको वेरी करते रहना पड़ेगा। अगर ए वन निकालना है तो ए वन टू निकालना है तो टू इसको नहीं चेंज करना, क्योंकि ये तो डी को रिप्रेजेंट कर रहा है ना, इसको तो पहले ही बांटना पड़ेगा। क्या इतनी बात समझ आ रही है कि नहीं? गलती होती है यहाँ पे। तो मैं तो आपको यही एडवाइस करूँगा कि इस अप्रोच को लगाएँ, बजाय इसके कि इस अप्रोच का फॉर्मूला याद करके नुकसान करवाएँ। बात समझ रहे हैं ना? देखो थोड़ा बहुत समझ आया होगा।
Yes sir.
वेरी गुड लिखो इसको जल्दी लिखो इस टॉपिक को। फास्ट लिखो बेटा जल्दी।
Done, sir.
Done
Done, sir.
Answer.
very good Venus Rani done very good
Done sir.
अब क्वेश्चन करके दिखाओ जल्दी। Insert three arithmetic means between three and nineteen अगला क्वेश्चन बस एक ही क्वेश्चन करते हैं। आज टाइम नहीं है इतना।
Done, sir.
Done, sir.
Done सभी का? क्या क्या आई? तीन और नाइनटीन के बीच में?
Sir, seven, eleven, fifteen.
Seven
Eleven, fifteen.
Eleven.
Seven, eleven, fifteen.
क्या सबकी बन गई?
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes.
ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कंसेप्ट में भी लिखना है इसको। Prove that the sum of n arithmetic means between two numbers is n times the single arithmetic mean between them. जिसने ईमानदारी से खुद किया उसको चॉकलेट दूँगा। ईमानदारी से विदाउट यूजिंग बुक बेटा ये बात समझ आ गई होमवर्क का? आर डी शर्मा कंप्लीट करनी है टिल नेक्स्ट क्लास अगर आपके प्लस वन के, आपके पास प्लस वन की आर डी शर्मा नहीं है एपी की तो एक दूसरे से पिक्स मंगवाओ, एक बच्चा अपने आप ड्यूटी लगा के या दो बच्चे अपनी ड्यूटी लगा के एक दूसरे की हेल्प करो। आधी पीडीएफ तुम एक बच्चा बना लो, आधी पीडीएफ एक बच्चा बना लो, उसको शेयर करो, ठीक है, ग्रुप में एक दूसरे की हेल्प करो, ठीक है, पुरानी बुक अरेंज करो, सभी इतने तो कैपेबल हैं, कर पाएँगे।
ठीक है? और काम खत्म करो टिल नेक्स्ट क्लास। आपके पेपर हैं, कुछ भी हैं, डजेंट मैटर, बट आपका टारगेट उनसे बड़ा है बेटा, ये हमेशा याद रखना। जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, जो भी पेपर्स आते हैं छोटे मोटे स्कूल लेवल पे, उनसे बड़ा टारगेट के लिए हम प्रिपेयर कर रहे हैं। Always think about this thing, ठीक है? आपको ज्यादा काम इसलिए करवाया जा रहा है क्योंकि आप उस करने के लिए, आपके पास उसके करने के लिए कैपेबिलिटी है और आप लोग कर भी सकते हो, ठीक है? कैपेबिलिटी होने के साथ साथ आप अपने आप को थोड़ा एक्स्ट्रा डिवोशन के साथ काम कर सकते हो। कैपेबिलिटी तो चलो सबके अंदर होती है, बट आपको अच्छा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि आपके पास पढ़ने की इच्छा है। इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स और सिंपल स्टूडेंट्स में या एवरेज स्टूडेंट्स में यही फर्क होता है, सिर्फ पढ़ने की इच्छा। मेरे हिसाब से दिमाग तो इक्का दुक्का बच्चे का तेज होता है बस, जो गॉड गिफ्टेड बच्चे होते हैं वो एक दो बच्चे होते हैं, बाकी सारे समझ रहे हो ना, पढ़ने की इच्छा आपको अलग बनाएगी, जिसके पास वो जितनी ज्यादा होगी वो उतना अलग होता जाएगा। चलो इस क्वेश्चन को ऐसा होमवर्क लो, ठीक है, बात समझ लो करना क्या है। कोई दो नंबर्स हैं ए और बी, वेरी गुड। अगर कोई दो नंबर्स हैं ए और बी,
सर डन मेरा भी हो गया।
वेरी गुड। कहते sum of n arithmetic mean between two numbers, अगर मैंने इनके बीच एन अरिथमेटिक मीन्स डाले तो a one plus a two up to चलते चलते ए एन, ये किसके इक्वल होगा? N times the single arithmetic mean between them. इन दोनों के बीच का सिंगल अरिथमेटिक मीन क्या होगा? A plus b by two, n times the single arithmetic mean between them, single arithmetic mean between them. क्या देखो थोड़ा सा क्वेश्चन समझ आया कि हमें करना क्या है, टू प्रूफ, यही समझना इंपॉर्टेंट है कि हमें सॉल्व क्या करना है, टू प्रूफ क्या करना है। मैथमेटिक्स में गिवन और टू प्रूफ और ज्योमेट्री में हल्की सी कंस्ट्रक्शन अगर देखनी आ जाए तो मेरे हिसाब से सत्तर से अस्सी परसेंट काम हो जाता है। क्या बात समझ आई क्वेश्चन की वर्डिंग सभी को? तो ठीक है, इसके लिए ऑल द बेस्ट, अपनी मैक्सिमम एनर्जी लगाओ, अपने टाइम को यूटिलाइज करो, ठीक है। सो कम, स्किप योर मील्स, Skip your non effective works like sleeping, watching TV, playing video games, something something like that, है ना? वो सब चीजें छोड़ो, काम करो, इसका फ्रूट भी मिलेगा, ठीक है, आने वाले टाइम में। तो have a good day, all the best, ठीक है, गॉड ब्लेस यू ऑल। अगली क्लास से हम जीपी स्टार्ट करेंगे और आपके डाउट्स मुझे सेंड करो, पहले डाउट्स भी ले लूंगा, ठीक है। जैसे क्रिश साउंड सेंड कर देता है एक आधा बार, कभी कभी उत्सव भी कर देता है, बाकी तो निकम्मे कुछ नहीं करते। तो बहुत ही हाँ जी, हाँ जी,
एक्सक्यूज मी सर। सर आपने कहा था कि आप ट्रायंगल शुरू करवाओगे।
ट्रायंगल्स भी करवाएंगे सर, घबराइए मत।
सर आपने लेक्चर सुनने को।
जब तक जब तक तसल्ली नहीं होती ना, मैं छोड़ूंगा नहीं, ठीक है।
ओके।
पहले सीक्वेंस सीरीज कर लें ताकि ज्योमेट्री से आप लोग बोर ना हो जाओ। देखते हैं अगली क्लास में, ठीक है, अगली का अगली प्लानिंग करेंगे। ये काम ओके है यहां तक? So that's all for the day.
Thank.